नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को, ताकि नए नए वीडियो सीधे आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, माना जाता है कि kali khansi बच्चों की बीमारी है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, ये रोग बड़ों को भी हो जाता है। ये खतरनाक बीमारी है क्योंकि ये संक्रामक होती है, यानी इस बीमारी के वायरस हवा के जरिए एक इंसान से दूसरे इंसान तक पहुंचते हैं। ये khansi रात और दिन में बढ़ जाती है और कई बार खांसते खांसते दम फूलने लगता है और आंखें लाल हो जाती हैं। कुछ लोग इस khansi को कुकुर khansi भी कहते हैं। ये ज़्यादातर पाँच से पंद्रह साल के बच्चों को होती है। इस रोग का कारण हिमोफाइल्स नामक एक जीवाणु होता है। यह जीवाणु रोगी को छूने, साथ खाने और उसकी khansi के संपर्क में आने से आपको भी हो सकता है। kali khansi में रोगी को लगातार जोर जोर से khansi आती है। खांसते खांसते रोगी को कई बार उल्टी होने लगती है और सीने में तेज जलन महसूस होती है। थोड़ी थोड़ी देर में khansi आती ही रहती है, इसलिए रोगी का हाल बुरा हो जाता है और उसकी सांस रुकने लगती है। कई बार इस तरह की खांसियों के कुछ और कारण भी हो सकते हैं, जैसे टीबी, दमा, फेफड़ों का संक्रमण, अस्थमा आदि। इसलिए इस प्रकार की khansi होने पर डॉक्टर की सलाह लेना जरूरी है, ताकि आप khansi का कारण जान सकें। आज हम आपको कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे बता रहे हैं जिससे आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, लहसुन लहसुन सर्दी, जुकाम और khansi तीनों के इलाज के लिए अच्छे माना जाता है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। रोजाना खाने में लहसुन के प्रयोग से आप इन रोगों से दूर रह सकते हैं। kali khansi से छुटकारे के लिए लहसुन की पाँच छह कलियों को छीलकर बारीक काट लें और उन्हें पानी में डालकर उबालें। अब इस पानी से भाप लें। रोज ऐसा करने से आठ दस दिन में kali khansi जड़ से खत्म हो जाती है। तुलसी के पत्ते भी khansi जुकाम में बहुत फायदेमंद होते हैं। kali khansi से राहत के लिए तुलसी के पत्तों और काली मिर्च को बराबर मात्रा में पीस लें। इस मिश्रण की छोटी छोटी गोलियां बना लें और इसे दिन में तीन बार चूसें। ये छोटी गोलियां आपको khansi को मिटाकर आपका गला साफ कर देंगी। बादाम भी kali khansi के इलाज के लिए कारगर है। बच्चों की kali khansi में तीन चार बादाम रात को पानी में भिगो कर रख दें। सुबह बादाम के छिलके उतार लें और इसे एक कली लहसुन और थोड़ी सी मिश्री के साथ पीस लें। अब इस पेस्ट की छोटी छोटी गोलियां बनाकर बच्चे को खिलाएं, इससे khansi में आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे खाली kali khansi के घरेलू इलाज। आगे भी हम आपके लिए ऐसे आयुर्वेदिक नुस्खे लेकर आते रहेंगे। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।